Clutch cable का बहुत ज़्यादा लूज होना या बहुत ज़्यादा टाइट होना, इन दोनों ही केसेस में हमारा बाइक राइडिंग का एक्सपीरियंस तो ख़राब होता ही है, साथ ही साथ ये हमारे इंजन पे भी काफ़ी बुरा असर डालता है। तो आज मैं आपको इसी के एडजस्टमेंट के बारे में बताने वाला हूँ दोस्तों, तो बने रहे वीडियो के लास्ट तक पूरी जानकारी के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं अनूप और स्वागत है आपका Bikers Basic Knowledge में। ये हमारा क्लच लीवर कनेक्टेड होता है इस वायर के साथ, क्लच वायर, और ये जो क्लच का वायर है ये यहाँ पे हमारा कनेक्टेड होता है इस शाफ्ट के साथ। तो ये शाफ्ट जब मूव होता है ये करता क्या है ना, यहाँ पे हमारा क्लच का पूरा सिस्टम है वो हमारा गियर बॉक्स के साथ पूरा डिस्कनेक्ट हो जाता है जब हम इसे एक्टिवेट करते हैं, यानी कि क्लच को प्रेस करते हैं, ठीक है। तो अगर ये काम प्रॉपरली सही से नहीं होगा तो होगा क्या ना कि जब हम गियर शिफ्ट करते हैं तो हमारा क्लच के साथ इंगेजमेंट रहेगा और हम गियर शिफ्ट करेंगे डाउन या अप, जो भी घटाना या बढ़ाना जो भी करेंगे, तो होगा क्या ना, ये बहुत प्रेशर के साथ बहुत टाइटली होगा, बहुत ही टाइट शिफ्टिंग होगा और इससे हमारा क्लच प्लेट जलने का बहुत ज़्यादा चांसेस है और हमारा गियर बॉक्स भी डैमेज हो सकता है। तो इसका सेटिंग करने के लिए हमें क्या करना होगा कि इस बॉक्स को अभी खोलना होगा। यहाँ पे पीछे में दो नट है, ठीक है, मैं एक सेकंड आपको दिखाता हूँ। तो ये कवर हटाने के बाद हमें एक ये दिखता है नट जो तार के साथ लगा हुआ है, यही है हमारा Clutch cable का एडजस्टिंग नट। तो अगर दोस्तों आपके पास बजाज या फिर यामाहा की बाइक्स है तो आपको इस ढक्कन को यहाँ पे हटाने का ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो यहाँ बाहर में दिया हुआ होता है, आप उसे इजीली बिना कुछ हटाएं आराम से इसे ही सेट कर सकते हैं। ये है दोनों एडजस्टिंग नट, ये ऊपर वाला जो नट है ये है इसका लॉक नट और ये नीचे वाला है एडजस्टिंग नट। इसी से मेन एडजस्ट होगा और ये इसको लॉक कर देगा, ताकि हम इसे एडजस्ट करके इसे लॉक कर दें तो ये मूव ना करें, प्रॉपरली सेट रहे। तो ये तार हम जितना ऊपर की ओर लेकर के जाएंगे ऊपर हमारा क्लच उतना ही टाइट होगा, और ये जिसे जितना नीचे लेकर के जाएंगे ऊपर का क्लच उतना ही लूज होगा। तो हमारा क्लच इस वक्त बहुत ही ज़्यादा लूज है, देखिए ये यहाँ पे जा कर के इंगेज हो रहा है, जबकि इसे यहाँ पे इसे इंगेज होना चाहिए था। तो हम इसे ही टाइट करेंगे, चलिए इसे टाइट करते हैं। तो आप इसे हाथ से ही आराम से कर सकते हैं, इसे ईजिली हाथ से घुमा लें। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं हाथ से तो पलास का यूज कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि आप बारह चौदह का पाना ही लेकर के यूज करें, इसे पलास से ईजिली किया जा सकता है, ये इतना भी टाइट नहीं होता है। तो पहले हम एक बार चेक कर लेते हैं। हाँ, ये तो टाइट हो गया और हल्का सा कर देते हैं। इस वक्त मैं इसे अंदाजे से कर रहा हूँ, मेरे पास स्केल नहीं है, मैं बाहर हूँ घर से, तो देखते हैं कितना होता है। मेरे ख्याल से इस वक्त ये दो से डेढ़ सेंटीमीटर के बीच में है, तो इतना काफ़ी है दोस्तों, ठीक है। अगर ये बहुत ज़्यादा टाइट हो जाता है तो भी दिक्कत है, क्योंकि हमें इसमें थोड़ा सा प्ले छोड़ना चाहिए, वरना ये क्या होगा ना, पूरा यहीं से इंगेज रहेगा और हमारा क्लच प्लेट सही से काम नहीं करेगा। ज़्यादा टाइट रहने से क्या है ना, हमारे यहाँ से आने के बाद पिकअप लेगा, जो कि सही नहीं है। ये यहाँ से छोड़े तब पिकअप लेना चाहिए, ना कि यहाँ से।
तो अब इसका एडजस्टमेंट का बात आता है तो कुछ लोगों का मन में सवाल होगा कि क्या इसका कोई मेज़रमेंट है? तो हाँ दोस्तों, मैं बता देता हूँ आपको, इसका मेज़रमेंट है कि इसे कितना में सेट रखना है। तो इसका मिनिमम जो है वो एक सेंटीमीटर का है और मैक्सिमम दो सेंटीमीटर, इससे ज़्यादा लूज या टाइट नहीं करना है। तो ये इसका सेटिंग आपको आपका बाइक का मैनुअल बुक में मिल जाएगा, आप देख सकते हैं उसे। इस एक छोटे से एडजस्टमेंट से आपका क्लच प्लेट जलने से बच सकता है, आपका गियर बॉक्स डैमेज होने से बच सकता है, इन भारी खर्चों से आपको बचा सकता है। ये एक सिर्फ छोटा सा एडजस्टमेंट, और कहीं ना कहीं इसका एडजस्टमेंट से हमारा बाइक का माइलेज पे भी असर पड़ता है। और इस वक्त आप तो जान ही रहे हैं तेल कितना महंगा है, तो माइलेज थोड़ा सा भी उन्नीस बीस होता है तो पॉकेट पर सीधे असर पड़ता है। तो इन खर्चों से बचने के लिए इसी तरह के वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.